नमस्कार दोस्तों, तो आपको मैं दिखाता हूँ बहुत ही भयंकर नज़ारा। ये घटना घटी है नौ तारीख की रात को आठ बजे के करीब। छः बजे के करीब बेटा आता है घर अपनी ड्यूटी से, तो सात आठ बजे के करीब खाना यहाँ पे बैठ के इस रूम में, जो इधर को रूम था, बेटा और बाप खाना खाते हैं। खाना खाने के बाद जो बेटा है उसके बाद इस कमरे में आ जाता है रात को आराम करने, खाना खाने के बाद यहाँ पे। तो जो बाप है वो यहाँ इसी कमरे में रहता है। तो जब बेटा यहाँ पे आता है तो दो मिनट बैठ के रेस्ट कर रहा होता है बेटा, तो उस वक्त इस कमरे में धुएं का गुबार आता है। तो बेटा उठता है, चिल्लाता है, पापा घर में आग लग गई है। बेटा दौड़ता है यहाँ पे, दौड़ने के बाद यहाँ आता अपने बाप के पास और बाप भी परेशान हो जाता है। यहाँ से दोनों बाप बेटा बाहर निकल जाते हैं, उसके बाद नीचे आते हैं और बाप जो है क्या नाम मीटर के पास जाते हैं और तार को देखते चेक करते हैं। वो इस ये सोच रहे थे कि मीटर में आग लगी, तो उन्होंने यहाँ से मीटर की तार निकाल दी, तो धुआं कहीं नहीं था, इधर नज़र नहीं आ रहा था। जो बाप है इस कोने में जाता है, इस कोने में जाता है तो पीछे जो पिछली साइड है मैं दिखाता हूँ आपको, वहाँ पे उजाला नज़र आता है रात को आठ बजे, जहाँ पे एक कुत्ता भौंक रहा है वहाँ पे उजाला नज़र आता है। तो जब बाप पीछे जाता है तो पीछे खिड़की जो नज़र आ रही है वहाँ से लपटे बाहर आगों की नज़र आ रही है। उसके बाद दोनों वापस आते हैं तो अंदर जाने, कमरे में जाने की कोशिश करते हैं यहाँ से गेट से, तो पर उतना धुआं अंदर से आ चुका होता है तो सफोकेशन होने लगी थी उनको। थोड़े अंदर गए थे वो, पर अंदर नहीं जा सके, फिर वापस आ गए, कुछ चीज़ नहीं बचा सके। और जो मकान चारों तरफ से शीशे लगे हुए थे इसमें, वो टूटने शुरू हो गए और आग ने इतना ज़बरदस्त, पिछले वाले कमरे थे जहाँ पे बंद पड़े होते थे, जहाँ पे शॉर्ट सर्किट हुआ बिजली का, तो वहाँ पे बिस्तरे वगैरह रखे थे, बेड रखे थे, डबल बेड, सोफे वगैरह जितनी चीज़ें थी पिछली तरफ, तो आग कोने में पकड़ दी और इतना भयंकर रूप आग ने लिया, छत वगैरह को पकड़ा। और क्योंकि लकड़ी का मकान था और इसमें सीमेंट का नाम रंग रोगन लगा हुआ था, तो एकदम से छत पकड़ दी और देखते ही देखते दस पंद्रह मिनट के अंदर जो है मकान को पूरा घेर दिया आग ने दोस्तों। तो इस तरह से कुछ नहीं बचा सके, बाप और बेटा बाहर निकले और बेटे ने कपड़े भी नहीं पहने, मतलब निक्कर पहन रखी थी, जूते पैर में नहीं थे दोनों के। तो निकलने के बाद सीधे वो यहाँ पे यहाँ आगे चले गए। तो भयंकर, इतनी आग भयंकर थी, बहुत ही खतरनाक नज़ारा था यहाँ के। उसके बाद उन्होंने फ़ोन किया गांव से, बहुत सारे लोग आगे, इधर वाले गांव से, इधर पार भी गांव, उधर से भी आगे, कम से कम यहाँ पे हज़ार आदमी इकट्ठा हो गए थे। सिर्फ कुछ नहीं कर सके क्योंकि कर भी नहीं सकते थे कुछ, क्योंकि यहाँ पे आ, क्या नाम जो फायर ब्रिगेड की गाड़ी है वो भी यहाँ तक नहीं पहुँच सकी। वो डेढ़ किलोमीटर पीछे रह, नीचे रह गई है क्योंकि रोड पूरा बना हुआ नहीं था। पाँच साल हो गए बन के और कि फुल पूरा रोड जो है वो बना हुआ नहीं था, इसलिए वो यहाँ तक नहीं पहुँच सकी। अगर वो रोड बना होता तो फायर ब्रिगेड आती तो आधे मंजिल नीचे वाली जो मंजिल थी वो बचा सकते थे। वो भी प्रशासन और क्या नाम है डिपार्टमेंट की लापरवाही जिन्होंने रोड नहीं बनाया पूरा ही पूरा जिस सिस्टम से उस तरह से, तो कुछ नहीं बुझाने का इसमें कोई भी चांस नहीं था कोई किसी तरह से, क्योंकि सबको अपनी जान प्यारी होती है। यहाँ पे इतनी ज़्यादा भयंकर लपटें निकल रही थी कि बहुत दूर तक, दूर दूर तक जो है इसके जो तपिश लग रही थी। और सब जितने भी ये देखते रह गए सारे, जितने सिलेंडर भी रहे, बहुत सारा सामान सारा जो है यहाँ पे दफन हो चुका है, यादें दफन हो चुकी है इस मकान के चारों तरफ। लकड़ियों के मकान होते हैं, इस तरह से घटना हो जाती है शॉर्ट सर्किट से। तो अब कुछ नहीं बचा है यहाँ पे, खंडर हो चुका है दोस्तों। पुरानी यादें बची है सिर्फ इसमें। देख लो जो ये चीज़ें निकाल के, ये ग्रिले रही है दोस्तों, ये ग्रिले है। और उसी रात प्रशासन एसडीएम साहब ने जो है पटवारी को मौके पे भेजा है और दूसरे दिन एसडीएम साहब खुद भी आए हैं, पुलिस डिपार्टमेंट आया है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आया है और जितने भी पार्टियां हैं वो सब आए, देखा नज़ारा यहाँ पे। तो यहाँ पे ख़त्म हो चुका है सब कुछ, नज़ारा ख़त्म। ये देख लो आप सब कुछ, अब खंडर बचा है, खंडर हो चुका है मकान। और आशियाना उजड़ना बहुत ही बुरी चीज़ होता है। सब कुछ बन जाता है, मकान बन जाते हैं, हर चीज़ बन जाती है, पर ये आशियाना जो अपना जहाँ पे रहना होता है, पूरे उम्र लगा दी और पूरी उम्र का पैसा जहाँ लगाया जाता है तो वो ख़त्म सब कुछ हो चुका है, वो दोबारा से मिलेगा नहीं। घर बन जाएगा पर ऐसा नहीं बनेगा जैसा पहले बनाया होता था, मतलब लकड़ी का जो बनता था बंगला टाइप, अब उस तरह का नहीं होता है, क्योंकि गर्म भी होते हैं बहुत ज़्यादा, सर्दियों में गर्म होते हैं, गर्मियों में ठंडे होते हैं। तो इस तरह की अब नहीं मिलेगी चीज़ें, यादें जुड़ी है सारी इनसे। तो ये है रोहडू तहसील का लोअर कोटी गांव, गांव वालों का मकान है, राजेंद्र ठाकुर उनका नाम है। तो ये खंडर रह गया, देख लो सारी चीज़ें। मैं इसमें तस्वीरें डालूंगा लास्ट में, इस प्लीज़ आप पूरा देखिए इस वीडियो को। लास्ट में जो है इसमें तस्वीरें डालूंगा इनके, इस मकान की, घर के अंदर की सारी तस्वीरें। तो अब इसमें यादें रह गई, तो करते हैं क्लोज इसी के साथ। ओके, नमस्कार, bye bye, see you next vlog.
ये पिछले कमरे में लग गए ना अगले कमरे में।